Hello friends, welcome to my channel creating wealth. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ सेरामिक एंड ग्रेनाइट सेक्टर से एक स्टॉक, जिसके बारे में आज हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, जानेंगे कि company किन प्रोडक्ट्स में डील करती है, company के आगे क्या Future plans हैं, Future plans को देखते हुए company के शेयर का क्या Target हो सकता है। बहुत ही सॉलिड स्टॉक है जिसके बारे में मैं आज को आपको बताने जा रहा हूं और ये शेयर नीचे से बहुत अच्छी खासी रिस्पॉन्स दिखा रहा है, बहुत अच्छा खासा ये बढ़ रहा है और आने वाले टाइम में हो सकता है ये अपने लाइफ टाइम हाई को भी क्रॉस करता हुआ दिखे आने वाले छह से सात महीने के अंदर। बेहतरीन स्टॉक जिसके बारे में मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Company का नाम है HSIL Limited. HSIL was founded in 1960 H as a Hindustan Typhot Limited in technical collaboration with Typhoods, United Kingdom to establish for the first vitreous China sanitary ware manufacturing company in India. आप देखेंगे company दो प्रोडक्ट्स में डील करते हैं। Company के दो सेगमेंट्स हैं, एक building products एंड एक है पैकेजिंग प्रोडक्ट्स। दोनों के बारे में आज हम डीपली जानकारी करेंगे जिससे कि आपको पता पड़े कि फंडामेंटली company किस तरीके से है managed. Building products, building products में company जो प्रोडक्ट्स बनाती है वो sanitary sanitary ware, faucets and plastic pipes and fittings के प्रोडक्ट्स company इस वाले सेगमेंट में बनाती है building products में, जिससे इनका 34% का रेवेन्यू जनरेट होता है। सबसे ज्यादा इनका जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो पैकेजिंग प्रोडक्ट्स से होता है। पैकेजिंग प्रोडक्ट्स में 66% का रेवेन्यू ये company जनरेट करती है। आप देखेंगे जिसमें ये company बनाती है glass containers, pad products and security caps and closures. तो दोनों के बारे में मैं आपको एक बार डीपली जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले building products की वेबसाइट पे चलते हैं इनकी पे। आप देखेंगे इसमें ये sanitary ware, faucets, vanity series and shower and closures ये company बना रही है, जिसमें आप देखेंगे सैनिटरी वेयर में water closets, wash basin, cisterns, combo pack, urinals, bath tubs, special series भी company ने बनाई है। तो स्पेशल सीरीज में अगर आप देखेंगे तो स्पेशल सीरीज के प्रोडक्ट्स मैं आपके सामने रखता हूं। स्पेशल सीरीज में आप देखेंगे तो ये kids series and specially abled series, specially abled abled लोगों के लिए ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स ये company बना रही है। एंड फॉसेट्स में अगर आप देखेंगे तो फॉसेट्स में इन्होंने अभी न्यू प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं, तो जिनके बारे में मैं आपको बता दूं। Company बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट्स बनाती है। Water closets, wash basin, faucets, showers, urinal cisterns, accessories, special series and vanity series. And साथ के साथ company वैनिटी सीरीज के प्रोडक्ट्स बनाई रही है जो मैंने आपके सामने रखे। एंड company ने यहाँ पे एक अपनी बुकलेट भी दे रखी है बाथरूम कि किस तरीके से बाथरूम को आप डिस्कवर कर सकते हैं इनके प्रोडक्ट से। तो पूरा का पूरा एक सिनेरियो इन्होंने बताया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपने बाथरूम को कस्टमाइज कर सकते हैं इनके प्रोडक्ट्स के थ्रू। तो यहाँ पे इन्होंने एक ब्यूटीफुली डिजाइन करके ये सारी की सारी चीजें यहाँ बताई हुई हैं। तो फ्रेंड्स आने वाले टाइम में जिस तरीके से इन प्रोडक्ट्स का यूज होता हुआ दिखेगा, क्योंकि गवर्नमेंट का भी पूरा का पूरा फोकस है हाउसिंग फॉर ऑल के लिए, एंड आने वाले टाइम में रियल एस्टेट सेक्टर से भी अच्छी खासी बढ़त देखने को मिलेगी। जिस तरीके से कोरोना की वजह से काफ़ी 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 company जो है वर्क फ्रॉम होम का इन्होंने आजकल अब चला दिया है और आने वाले टाइम में ये काफ़ी साल तक मुझे लगता है आने वाले दो चार साल के लिए रहेगा। तो जो लोग किराए पे रह रहे हैं वो भी घर ढूंढ रहे हैं, घर नहीं मिल पा रहा तो फ्लैट्स ढूंढ रहे हैं और फ्लैटिंग सिस्टम में इन सारे जो यूजेस, इन सारी कंपनीज के प्रोडक्ट्स का यूज हो रहा है और अच्छे तरीके से इनका यूज हो रहा है। और आने वाले टाइम में रियल एस्टेट में भी जिस तरीके से बूम देखने को मिलेगा और वो ऑब्वियसली है, होपफुली वो बूम आगे आने वाले चार पाँच साल के बाद में और वो देखने को मिलेगा। अभी दो तीन साल और ऐसा ही रह सकता है, लेकिन धीरे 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 उसमें गति आने लग जाएगी और इनके प्रोडक्ट्स भी बिकने लग जाएंगे और धीरे धीरे वो दिख भी रहा है इनके चार्ट पे। 34% रेवेन्यू इनका इस वाले सैनिटरी वेयर प्रोडक्ट से आता है, sanitary ware for sets and ये बिल्डिंग प्रोडक्ट से आता है। और जो इनका जो आता है नेक्स्ट जो 66% जो रेवेन्यू आता है वो 66% रेवेन्यू जो इनका आता है वो पैकेजिंग प्रोडक्ट से आता है। तो फ्रेंड्स बेहतरीन प्रोडक्ट्स हैं इनके और ये टक्कर देते हैं बिल्कुल Kajaria ceramics, Cera sanitary and जो सोमैनी सेरामिक्स के जो प्रोडक्ट्स हैं उन सबको टक्कर देते हैं, उन्हीं के ही रिलेटेड ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। एंड टाइल्स नहीं बस ये बनाते हैं, नहीं तो इनके पास में ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स हैं। और सेरा कजारिया सेरामिक्स जो है वो टाइल्स बनाती है एंड सेरा, सेरा जो है वो साथ के साथ ये सैनिटरी वेयर प्रोडक्ट्स भी बनाती है एंड टाइल्स भी बनाती है। तो फ्रेंड्स आने वाले टाइम में ये company बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा सकती है। मैं आपको एक बार इनके पैकेजिंग प्रोडक्ट्स का और एक बार पोर्टफोलियो बता देता हूं कि पैकेजिंग प्रोडक्ट्स में ये क्या-क्या बना रहे हैं। पैकेजिंग, पैकेजिंग प्रोडक्ट्स में ये जो है कांच की बोतल बना रहे हैं, कांच की बोतल वाला इन्होंने काम स्टार्ट किया है। आप देखेंगे यहाँ पे ग्लास प्रोडक्ट जो ये बना रहे हैं, 1981 से इन्होंने ये काम स्टार्ट किया, ये एंटर्ड हुए इस बिजनेस में और इन्होंने the associate glass industries limited को इन्होंने एक्वायर किया और उसमें ये सारे के सारे जो ग्लास कंटेनर जो होते हैं उनको ये मैन्युफैक्चर करते हैं, जिनका सबसे ज्यादा जो यूज होता है पैकेज्ड बेवरेजेस के लिए, फूड के लिए and beer, liquor, chemical and pharmaceutical sectors के लिए उनका सबसे ज्यादा यूज होता है। मैं आपको इनकी वेबसाइट पे ले चलता हूं, आप देखेंगे 14 different colours of beer bottles ये company मैन्युफैक्चर कर रही है। 48 इयर्स का company को एक्सपीरियंस है इस वाली इंडस्ट्री में। देखेंगे 3000 से ज्यादा इनके पास एम्प्लॉय, 1600 टन पर डे की कैपेसिटी, 1300 cross of crore of revenue है, 5 एम एल से लेके 4000 एम एल तक की वाइड रेंज है इनके पास बोतल बनाने के लिए। एंड आप देखेंगे ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स ये बना रहे हैं। Our amazing product segment, beer bottles, chemical bottles, food jars, liquor bottles, आप देखेंगे हर एक इंडस्ट्री के लिए है इनके पास में। लिकर इंडस्ट्री के लिए प्रोडक्ट है, केमिकल इंडस्ट्री के लिए प्रोडक्ट है, फूड एफएमसीजी इंडस्ट्री के लिए प्रोडक्ट है, लिकर इंडस्ट्री के लिए प्रोडक्ट है, फार्मा इंडस्ट्री के लिए प्रोडक्ट है एंड ये रिटेल इंडस्ट्री के लिए इनके पास प्रोडक्ट है। एंड तो इस तरीके के इनके पास में काफी तरीके की इंडस्ट्रीज को ये कैटर कर रहे हैं। करीब करीब 5-7 इंडस्ट्रीज के लिए ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं और उनमें इनके पास में वाइड रेंज के प्रोडक्ट्स ये company बना रही है। साथ के साथ ये company बना रही है, ये पेट बोटल्स भी बना रही है, जिनका फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में जो दवाइयाँ जो होती हैं, जो सिरप जो होते हैं, उनके लिए भी ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं और एफएमसीजी के लिए भी ये प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, जिनको, जिन्होंने इसको गार्डन पॉलीमर्स प्राइवेट लिमिटेड को एक्वायर इन्होंने किया, इस company का एक्वायर इन्होंने किया ट्वेंटी टू थाउज़ेंड इलेवन में, जिसमें इन्होंने ये ऐड किया है पेट बोटल्स वाला बिजनेस। तो पेट बोटल्स में ये company जो बना रही है, मैं आपको दिखा दूं, ये company बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट्स बना रही है और किस किस इंडस्ट्री को ये कैटर कर रही है। 19 इयर्स की इनकी जर्नी है, 19 इयर्स का एक्सपीरियंस है एंड ये पेट बोतल बना रही है pharma and health care business के लिए, जो इस समय पे बहुत ही अच्छा खासा ग्रो कर रहा है। एल्को बेवरेजेस के लिए जो भी बेहतरीन ग्रो कर रहा है। यूनाइटेड स्पिरिट्स इनके लीडिंग सप्लायर हैं, ये इनको सप्लाई दे रहे हैं। PET bottles personal care products के लिए भी बना रही है, जिनका भी अच्छी खासी रेवेन्यू ग्रोथ कर रहा है। And pipe plastic caps and closures भी company बनाती है फॉर पेट बोटल्स के लिए, जिसमें आप देखेंगे इस तरीके की ये बोटल्स बनाते हैं। एंड company का आप देखेंगे 11,000 टन पर एनम की इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी है एंड 10 एम एल से लेके आप 10 लीटर तक की बोतल ये company बनाती है। 450 एम्प्लॉयज हैं, 3 प्लांट्स हैं अक्रॉस इंडिया। इस तरीके के ये company प्रोडक्ट्स बनाती है पेट बोटल्स में। बेहतरीन company, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इनके प्रोडक्ट से आगे आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। साथ ही साथ company security caps and closures भी बना रही है। तो फ्रेंड्स, आने वाले टाइम में ये company बहुत ही अच्छा खासा ग्रो करती हुई दिखेगी पैकेजिंग प्रोडक्ट्स में। आप देखेंगे हर एक पैरामीटर पर company ने इस बार का जो क्वार्टर फोर का Result है और ओल्ड जो क्वार्टर फोर का Result है 2020 का, 2021 में आप देखेंगे हर एक पैरामीटर पर company ने अच्छा खासा जंप दिखाया है। एंड रेवेन्यू में, एबिटडा में, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में, हर एक चीज में। और आप हाईलाइट हाईलाइट्स अगर आप देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग एनुअल ग्रोथ देखने को company के शेयर में मिली है और company के जो रेवेन्यू है उसमें देखने को मिली है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी अगर आप देखेंगे एंड एबिटडा, एबिट टोटल इनकम, हर एक प्रोडक्ट, हर एक पर पैरामीटर पे आप देखेंगे। रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन आप बाई डिवीजन अगर आप देखेंगे तो इनका जो है पैकेजिंग प्रोडक्ट से एंड दोनों से सिमिलर रेवेन्यू जनरेट हुआ है और बेहतरीन रेवेन्यू इन्होंने जनरेट इस समय किया है। कमेंट्री जो है मैनेजमेंट की जो कमेंट्री है, मैनेजमेंट बोल रहा है कि आगे हम रेवेन्यू एंड मार्जिन्स को इंप्रूवमेंट करते हुए दिखेंगे और इस बार जो है रेवेन्यू अच्छा खासा जनरेट हुआ है, उसको भी company क्लोजली देख रही है और आने वाले टाइम में company एक इन्वेस्ट करना चाह रही है ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट में, जिसमें ये speciality glass packaging products बनाएंगे एंड ये अपने प्लास्टिक पाइप्स एंड फिटिंग्स के जो प्लांट है उसकी कैपेसिटी को भी ये इंक्रीज करते हुए दिखेंगे। क्वार्टर फोर की जो हाईलाइट्स है इसमें आप देखेंगे sales growth and EBITDA and margin सब में इनको अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। एवरी पैरामीटर पर पैकेजिंग प्रोडक्ट से इनका 66% का रेवेन्यू जनरेट होता है एंड 34% रेवेन्यू इनका जो जनरेट होता है वो building product से होता है। दोनों में अच्छी खासी ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिली है। सबसे ज्यादा ग्रोथ जो देखने को मिली है आप देखेंगे सबसे ज्यादा ग्रोथ इनको पैकेजिंग प्रोडक्ट से देखने को मिली है एंड इनको जो है building product से भी बेहतरीन ग्रोथ आगे देखने को मिलेगी।
सेकेंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है ग्लास कंटेनर के इंडिया में। 25 इयर्स का एक्सपीरियंस, 20% का मार्केट शेयर है, 76% कैपेसिटी यूटिलाइजेशन हो रहा है, 1600 टन पर डे की इनकी कैपेसिटी है एंड 500 प्लस इनके पास इंस्टीट्यूशनल क्लाइंट्स हैं। 11-13 का रेवेन्यू इन्होंने जनरेट किया है 2021 में। सबसे ज़्यादा इनका जो प्रोडक्ट्स जो रेवेन्यू मिक्स आप देखेंगे तो सब 70% alcoholic beverages, 19% food and beverages and 11% इनका फार्मास्यूटिकल से जनरेट होता है। ग्लास कंटेनर कंपनी 88% बनाती है एंड 12% अदर्स। आप देखेंगे इनके जो क्लाइंट्स हैं Abbott, Coca Cola, Dabur, Tiago, doctor Reddy, Glenmark, GSK, Heinz, seven Up, बेहतरीन फार्मा से लेके इनके पास में एफएमसीजी तक टॉप क्लास के जो क्लाइंट्स इनके पास में हैं, जिनको ये अपने ये प्रोडक्ट्स कैटर करते हैं, जिनको ये अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं और जिनमें आगे अच्छी खासी डिमांड भी है। फार्मास्यूटिकल में तो ऑब्वियसली डिमांड है ही है, लिकर में भी अच्छी खासी डिमांड है और एफएमसीजी प्रोडक्ट्स में भी अच्छी खासी डिमांड है। ये सारे के सारे इनके क्लाइंट्स हैं, बेहतरीन क्लाइंट्स कंपनी के पास में मौजूद हैं। आप देखेंगे ग्रोथ ड्राइवर क्या है HSIL के लिए आगे वाले आने वाले टाइम में आप देखेंगे अल्कोहलिक बेवरेजेस से क्या ग्रोथ ड्राइवर है। इस समय पे आप देखेंगे तो ग्रोथ 3% की चल रही है 2020 के एरिया में एंड आने वाले टाइम में C A G R five to six percent की ग्रोथ नेक्स्ट 5 ईयर्स में देखने को मिल सकती है। एंड फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जो है जिस तरीके से गवर्नमेंट का पूरा फोकस है, support from government to make in India and global leader drug manufacturing में ये बनना चाहते हैं और इंक्रीजिंग करना चाहते हैं इसमें प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को इस सेक्टर में। Government initiative for this sector, government पूरा इनिशिएटिव ले रही है, पीएलआई स्कीम में गवर्नमेंट ने लॉन्च की है और आने वाले टाइम में इससे अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। फिलहाल जो है फोर्टीन वन यूएस डॉलर का वैल्यू निकल रही है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की, आने वाले टाइम में ये 65 बिलियन तक पहुंच सकती है 24 तक। एंड, uh, जो फूड एंड सॉफ्ट ड्रिंक से जो अच्छा खासा जो ग्रोथ देखने को मिल रही है वो भी 6.8% की ग्रोथ रह सकती है आने वाले 5 साल के लिए। और रूरल का जो अभी स्लो डाउन जो चल रहा है वो बॉटम आउट हो सकता है ड्यू टू कोरोना, और आगे आने वाले टाइम में यहाँ से अच्छी खासी डिमांड देखने को मिलेगी। बेहतरीन परफॉर्मेंस कंपनी ये आने वाले टाइम में alcoholic beverages, pharmaceutical industry, food and drinks and साथ के साथ में जो building products बना रही है उनसे देखने को मिल सकती है और मिलेगी ही मिलेगी। जिस तरीके से इनका जो शेयर वो चल रहा है और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री तो बाकी जबरदस्त चल ही रही है एंड एफएमसीजी इंडस्ट्री भी जबरदस्त चल रही है एंड अल्कोहलिक वाले तो ये तो जबरदस्त है ही है। ग्रीन बिल्डिंग डिजाइन है, आप देखेंगे सस्टेनेबिलिटी के जो कोर पिलर हैं, लाइट सेविंग बिल्डिंग डिजाइन है, रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी के पास में मौजूद है, environment friendly certified manufacturing process, waste treatment, environment friendly product company के पास में मौजूद है। एंड 56% ऑफ बोर्ड जो डायरेक्ट बोर्ड है वो इंडिपेंडेंट है। एंड आप देखेंगे experience senior management team company के साथ में जुड़ी हुई है। हर एक पैरामीटर पर कंपनी की बैलेंस शीट अब सुधरती हुई नजर आ रही है। बैलेंस शीट सुधर रही है तो शेयर भी सुधरता हुआ नजर आ रहा है। आप देखेंगे ये शेयर का चार्ट है, ये होल चार्ट है शेयर का। यहाँ पे इसने ये फर्स्ट हाई लगाया, फिर सेकंड हाई, फिर third high, fourth high, fourth high लगाने के बाद में ये शेयर बिल्कुल धड़ाम हो गया। लेकिन अब शेयर में फिर दोबारा से अच्छी खासी एक चाल देखने को मिल रही है। आप देखेंगे 2019 अगस्त में एक महीने की ये जो कैंडल है इसने शेयर को बिल्कुल नीचे डाल के दिया बिल्कुल ही। और ये एक महीने की जो कैंडल आप देखेंगे करीब करीब दो साल की कैंडल जो बनी है तब ये कहीं इसके पास जाके आ पाई है। अभी तो इसका पूरा इन्होंने क्रॉस भी नहीं कर पाए हैं। तो फ्रेंड जब तक ये शेयर थ्री हंड्रेड रुपीज, ये यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये शेयर को आपको लॉन्ग टर्म के लिए कब बाई करना चाहिए, मैं आपको यहाँ पे एक बार बता देता हूँ। हाँ, जब तक ये शेयर थ्री फिफ्टी रुपीज के ऊपर, three sixty, three eighty, four hundred rupees मान लो, जब तक ये शेयर फोर हंड्रेड रुपीज के आसपास जब तक ये शेयर ट्रेड नहीं करता, जब तक आप इसको अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में रखने की प्लीज ना सोचें, पहले आप इसे परफॉर्म करने दें। और अगर ये three fifty, three sixty, three seventy rupees के पास अगर ये परफॉर्म करता है और तो आप इसको बड़े आराम से लॉन्ग टर्म में रख सकते हैं। और ये शेयर यहाँ से आपको साढ़े सात सौ रुपये तक के, साढ़े सात सौ रुपये तक के एक साल के अंदर ये Price आपको दिखा सकता है। मैं आपको शॉर्ट टर्म के लिए इसके एक बार Target बता के चलूंगा, क्योंकि अगर आप इसको शॉर्ट टर्म में अगर आप लेंगे तो ये ऑटोमेटिकली आपका लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ये यहाँ पे जो इसने ये रेशो जो रेंज जो बनाई है, यहाँ पे इसने ये जो बेस बनाया है, ये करीब करीब आप देखेंगे तो एक दो महीने का ये बेस बनाया है। इस बेस को मैं लेके चलूंगा, इस बेस के अकॉर्डिंगली हम देखते हैं कि शेयर इस समय पे अपने बुलिश ट्रेंड में चल रहा है या नहीं। आप देखेंगे शेयर ने ये वाली जो कैंडल बनाई है, मई मंथ की जो ये कैंडल बनाई है, सेकंड जो वीक है उसकी, ये सारी की सारी जो कैंडल आप देखेंगे तो ये बुलिश ट्रेंड में है, वन सेवेंटी फाइव रुपीज के ऊपर ही ऊपर ये कैंडल बना रहा है। मेरा मानना है कि ये शेयर जब तक वन सेवेंटी फाइव रुपीज के ऊपर है, जब तक आप इसमें अपनी परचेस लगाए रखें, और इस शेयर में आपको जो नीचे का जो बेस जो लगाना है, अपना जो स्टॉप लॉस लगाना है, वो अपना स्टॉप लॉस आप इसमें वन फिफ्टी रुपीज का रखें। वन फिफ्टी रुपीज के चूंकि देखिए आप यहाँ पे ये जो कैंडल बनाई है, इस कैंडल के बाद में फिर से इसने मूवमेंट ऊपर ली है, तो ये जो बेस है, ये बेस मुझे लगता है ये चार पांच वो करीब जो देखेंगे आप तो चार पांच हफ्ते का जो बेस है, ये बेस मुश्किल ही लगता है मुझे ये टूटेगा, क्योंकि यहाँ से फिर दोबारा से एक अच्छा खासा जंप देखने को मिला है शेयर में। तो वन फिफ्टी रुपीज का आप यहाँ पे एक स्टॉप लॉस लगा सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, और यहाँ पे आप इस शेयर को परचेज कर सकते हैं वन सेवेंटी फाइव रुपीज के ऊपर। तो वन सेवेंटी फाइव रुपीज के ऊपर जब तक ये शेयर टिका हुआ है, आप इसमें अपनी परचेसिंग लगा सकते हैं एंड वन फिफ्टी रुपीज तक अपना आप इसमें एक स्टॉप लॉस लगा के इस शेयर को इंस्टेंटली भी परचेस कर सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। आने वाले टाइम में ये शेयर अपने इस वाले ये जो सेकंड हाई है इस तक जाता हुआ दिखेगा, सबसे फर्स्ट two forty five, two fifty rupees तक, और ये शेयर फिर उसके बाद में इस वाली कैटेगरी तक, इस वाली जो हाई है, ये वाला जो हाई है इस तक जाता हुआ दिखेगा, जो शेयर का थ्री हंड्रेड फाइव रुपीज तक है। तो ये शेयर आने वाले टाइम में, और मुझे लगता है ये शेयर करीब करीब डेढ़ से दो महीने के अंदर यहाँ बड़े ही आराम से पहुंच सकता है। थ्री हंड्रेड रुपीज तक ये शेयर बड़े ही आराम से पहुंच सकता है जब ये शेयर ये वाला ब्रेकआउट देगा। टू फिफ्टी रुपीज का अगर इसने ब्रेकआउट दिया तो ये थ्री हंड्रेड रुपीज की रेंज में आ जाएगा, और ये थ्री हंड्रेड रुपीज की रेंज में आ गया तो समझ लो कि फिर ये लॉन्ग टर्म में भी ऊपर जा सकता है।
लॉन्ग टर्म के लिए भी मैंने आपको बता दिया है, शॉर्ट टर्म के लिए भी मैंने आपकी चीज़ की प्राइसिंग बता दी है और ये बहुत जल्दी ही ब्रेकआउट देगा जैसा मेरे को लग रहा है, क्योंकि ये वाले जो मंथ की ये जो कैंडल बन रही है, ये कैंडल आप देखेंगे ये तीन जो महीने हैं इन सब का कंसोलिडेशन के ऊपर ये कैंडल जा चुकी है और ये कैंडल बेहतरीन कैंडल मुझे लग रहा है ये आने वाले टाइम में और अच्छी खासी कैंडल्स बनाता हुआ दिखेगा। हो सकता है कि इसमें सर्किट भी लगते हुए दिखें। तो फ्रेंड्स मेरे दिमाग से थ्री हंड्रेड रुपीज़ का मेरा इसका Target है और वो नेक्स्ट टू मंथ्स में या हो सकता है कि आने वाले क्वार्टर तक ये वाला Target आता हुआ दिखे। बेहतरीन परफॉर्मेंस ये शेयर यहाँ से दिखा सकता है। ओवरऑल इनकी जो सेगमेंट्स है उनसे अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। आप देखेंगे यहाँ पे फेस वैल्यू इनकी टेन है, टू थर्टी थ्री रुपीज की इनकी बुक वैल्यू और बुक वैल्यू के अभी तो नीचे ही ये शेयर अभी ट्रेड हो रहा है। बेहतरीन परफॉर्मेंस इस शेयर से आगे देखने को मिल सकती है। डिविडेंड आप देखेंगे तो रेगुलर डिविडेंड पे कर रही है company एंड बोनस भी आप देखेंगे तो 2004 में इन्होंने बोनस भी दिया है। एंड आप देखेंगे नेट प्रॉफिट, जून का नेट प्रॉफिट जो है वो जून का जो प्रॉफिट है वो लॉस, जून का जो है ये लॉस में गया है क्वार्टर, नहीं तो आप देखेंगे तो sustainable net profit company generate कर रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। मार्च का भी जो प्रॉफिट है वो अच्छा खासा प्रॉफिट आया है, मार्च क्वार्टर का भी आप देखेंगे तो सस्टेनेबल नेट प्रॉफिट आया है और आने वाले टाइम में ये प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखेगा। बेहतरीन परफॉर्मेंस, एट की आरओई company अभी इस समय पे जनरेट कर रही है एंड डेप्ट भी company के पास में है, जो डेप्ट को company धीरे धीरे उतारती हुई दिखेगी। फंडामेंटली एंड टेक्निकली शेयर इस समय पे बेहतरीन दिख रहा है। फंडामेंटली जिस तरीके से इनके जो पैकेजिंग प्रोडक्ट्स हैं उनसे अच्छी खासी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है और आगे building products से भी देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसे लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें जिससे कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मेरे चैनल से रिलेटेड रहेगी आपको अपडेट हो जाए करेगी। Thank you.